जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत करता हूं आपके अपने ही वे के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं दिल्ली वर्सेस पुनेरी पलटन के बीच में खेला जाएगा कबड्डी का आज का दूसरा मुकाबला, उसको लेकर डिटेल्स में बात कर लेंगे। आप लोग मैं स्टार्टिंग में कह दूं कि इस मैच में क्या है ना कि भाई साहब लाइनअप के बाद बहुत सारे चेंजेस आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आफ्टर लाइनअप्स जो भी चेंजेस होंगे उसका अपडेट्स आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम कर लेना है, इसी वीडियो के चले जाने कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको दिख जाएगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप लोग टेलीग्राम चैनल से जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। यहाँ बात कर लेते हैं फेवरेट टीम की, तो नो डाउट यहाँ पे दिल्ली की टीम काफ़ी फेवरेट रहने वाली है। भाई साहब इसके पास दो टॉप क्लास के रेडर आ चुके हैं। पहला नाम लूंगा मैं नवीन एक्सप्रेस का, दूसरा मैं नाम लूंगा यहाँ से अजय ठाकुर का। भाई साहब अजय वही प्लेयर हैं जो आपको बहुत संतुलित तरीके से गेम को चलाते नजर आ जाएंगे और नवीन यहाँ पे आपको मैक्सिमम रेड करते हुए दिल्ली की तरफ से आ जाएंगे। पुणे को लेकर बात कर लें तो इनके पास दो बहुत बड़े ब्रांड रेडर हैं, बस यही है कि उन दोनों को क्लिक करना बहुत ही जरूरी है। पिछले सीजन ना तो नितिन तोमर का अच्छा गया था और ना ही दोस्तों गया था राहुल चौधरी का अच्छा, लेकिन अगर आप इन दोनों का स्टेट्स देखोगे तो दोनों अपने आप में नाम ही कहते हैं ना काफ़ी है, वही नाम काफ़ी है, बस एग्जीक्यूट करना यहाँ पे इनके लिए बेहतर रूप से करना होगा। अगर आप देखोगे दिल्ली के रेडर, ठीक है ना, चलिए मैं आप लोग को रेडिंग सेक्शन से पहले दिखाता हूँ, हम लोग वहीं पे बात करेंगे, समझाएंगे, आप लोग समझिएगा वहाँ पे। तो दिल्ली के जो रेडर हैं, चाहे वो यहाँ से होंगे अजय ठाकुर या फिर दोस्तों आपको दिख जाएंगे यहाँ से कौन, नवीन एक्सप्रेस, दोनों दोस्तों राइट रेडर हैं, इस बात को ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये नवीन एक्सप्रेस भी आपको राइट रेडिंग करते नजर आ जाएंगे और अजय ठाकुर भी आपको most of the time 90% time right raiding करते ही नजर आएंगे। तो यहाँ पे आपको कौन दिख जाएंगे राइट डिफेंडर भाई साहब, सामने की टीम से विशाल भारद्वाज, पकड़ लो इसको क्योंकि इसी के सामने रेड करेगा। कौन रेड करेगा इसके सामने भाई साहब, अजय ठाकुर भी और नवीन एक्सप्रेस भी, तो दोनों इसको मतलब पहला आपके लिए मस्ट पिक हो जाएंगे विशाल भारद्वाज, आपकी टीम में होना ही चाहिए कुछ भी हो जाए, ठीक है। अब सामने टीम की ओर ध्यान दो आप, सामने टीम में नितिन तोमर लेफ्ट रेडर हैं और राहुल चौधरी एक पैकेज के रूप में काम करते हैं। इनके आप लेफ्ट या राइट रेडर नहीं कर सकते हो, ये लेफ्ट राइट दोनों रेडर हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी लेफ्ट राइट रेडर हैं और ये लेफ्ट स्पेशली है, तो भाई सब दोनों लेफ्ट कैटेगरी में आ रहे हैं। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि सामने वाली जो रेड लेफ्ट डिफेंडर होंगे किसके पास ये लोग जाएंगे भाई सब, ये जाएंगे भाई सब, हाँ किसके पास, यहाँ पे आ जाओ आप लोग, ये जाएंगे संदीप नरवाल, कहाँ चले गए, इनके पास जाएंगे। और यहाँ पे कवर पोजीशन पे कौन खेलेगा, मंजीत चिल्लर, तो भाई इसको भी उठा लो यहाँ से, ये दोनों आपके लिए मस्ट हो गए। मतलब ये कि ये तीन डिफेंडर आप कुछ भी हो जाए आज के मैच में नहीं छोड़ सकते हो, ये तीन होना ही चाहिए आपके पास, समझ गए। उसके बाद आइए यहाँ पे रेडिंग में तो आपने बिल्कुल सोच लिया भाई, तीन मेन रेडर हैं, यहाँ से नवीन, अजय ठाकुर और यहाँ से आपके लिए नितिन तोमर। अजय के जगह पे आप एक्स्ट्रा एक डिफेंडर लेके चल सकते हो, क्योंकि अजय एक सेफ रेडर है जो आपको आमतौर पे सेफ रेडिंग करते दिखेगा, ज़्यादा ये रिस्क लेता नहीं है। अगर रिस्क नहीं लेगा दोस्तों तो फिर ज़्यादा रेड भी करने के चांसेस इसके मुझे ज़्यादा दिख रहे हैं, क्योंकि नवीन एक्सप्रेस हो सकता है टूर्नामेंट के स्टार्टिंग का दौरा है तो यहाँ पे अजय ठाकुर को टीम ज़्यादा तरजीह दे, नवीन एक्सप्रेस को आगे के लिए बचा के रखे, ऐसा हो सकता है। सेम यहाँ पे राहुल चौधरी को लेके भी कर सकते हो। राहुल चौधरी अपने आप में दोस्तों इस सीजन में प्रूव करना चाहेगा भाई, इस सीजन इसको प्रूव करना ही पड़ेगा। नीचे आ जाओगे तो तीसरे दोनों टीम का जो रेडर दिख रहे हैं मुझे, एक तो पंकज मोहिते, अगर स्टार्टिंग में खेलते हैं तो आपके लिए एक बहुत बड़े डिफरेंशियल मेन रेडर का भी काम अदा कर सकते हैं। अगर नितिन तोमर और राहुल चौधरी का दिन अच्छा ना हुआ तो बहुत ही बेहतरीन रेडर में से एक है। इसके अलावा पवन काद्यान से आप दूरी बनाकर चलना भाई, इसका रेडिंग मुझे ठीक ठाक लगता है आपको, लेकिन ये सुपर सुपर टेन करके देगा, ये मुझे चांसेस बहुत ही कम दिख रहे हैं। बाकी मुझे यहाँ से कोई बेहतर पिक लग नहीं रहे हैं। ऑलराउंडर से मैंने दो बात ही कर ली, मंजीत और यहाँ से एस नरवाल आपके पास होना ही चाहिए। अगर विजय खेलता है तो आपके लिए हो सकता है कि अजय ठाकुर मीन्स दिल्ली की तरफ से तीसरे रेडर का काम विजय करते नजर आ जाएं और मिनी जीएल जीएल में आप लोग इसको तरजीह कर सकते हो। बाकी मुझे यहाँ से कोई बेहतरीन पिक लग नहीं रहा है। डिफेंडर सेक्शन में विशाल भारद्वाज होना चाहिए। अब देखो यहाँ पे जो इनके पास है ना भाई, इनके पास राइट रेडर कोई नहीं है, ना तो नितिन तोमर है और राहुल चौधरी भी स्पेशलिस्ट राइट नहीं है। तो इस मैच में यहाँ से जोगिंदर नरवाल का और जीवा कुमार का बहुत ही कम यूज होने वाले हैं। जोगिंदर नरवाल क्या है ना कि इसके पास अगर कोई पाँव फेंकता है तो भाई सब काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है, उसको दबोच लेगा ये, हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है। लेकिन कोई पाँव फेंके तब तो, पाँव फेंकने वाला कोई मुझे दिख ही नहीं रहा है। ना तो इनके पास कोई मतलब लेफ्ट रेडर है, राइट रेडर है, चाहे वो राहुल चौधरी को लेके बात कर लें, चाहे हम दोस्तों बात कर लेंगे यहाँ से किसको लेके, नितिन तोमर को लेके। तो मुझे लग रहा है कि इस मैच में थोड़ा सा यूज जो है ना वो जोगिंदर नरवाल का कम होने वाला है। और सामने टीम में आप अगर ध्यान दोगे तो दोनों लेफ्ट रेडर हैं, राइट रेडर हैं अजय ठाकुर और नवीन कुमार। तो यहाँ से बलदेव सिंह जो कि बेहतरीन रेडर डिफेंडर थे पिछले सीजन तक बंगाल का, उसका भी मुझे इस मैच में थोड़ा सा यूज़ कम लग रहा है। तो हम देखेंगे लाइनअप आने के बाद कि पोजीशन किसका क्या है। अगर दोस्तों यहाँ से कोई नया प्लेयर खेलता है किसके तरफ से, यहाँ से पुनेरी पलटन की तरफ से, तो फिर यहाँ पे भाई साहब नया डिफेंडर मीन्स राइट पे खेलेगा, तो यहाँ पे अजय और नवीन कुमार आपके लिए काफ़ी मस्त पिक हो जाएंगे। ये सब क्राइटेरिया लाइनअप आने के बाद ही क्लियर होंगे और एक दो मैच के बाद सारे चीज़ आपको क्लियर कट में मिल जाएगा कि किसका पोजीशन क्या है, ठीक है। बाकी सावंत को मिनी जीएल जीएल में ट्राई कर सकते हो, कृष्ण को लेकर मैं ये बोलूँगा मिनी जीएल जीएल में ट्राई कीजिए। बाकी मुझे यहाँ से कोई अच्छे पिक नज़र नहीं आ रहे हैं। अब यहाँ पे मैंने जो है वो पाँच अजय ठाकुर छः, देखो अगर आप यहाँ पे खेलते हो ड्रीम इलेवन पे तो आपके पास क्रेडिट की भारी भरकम इशू आ जाएंगे। इस छः को मैंने ट्राई किए हुए हैं, आप भी यही करोगे। अब किसी को ड्रॉप करते हो तो फिर आपकी टीम गंदी बन जाएंगी। तो आप लोग अगर ड्रीम इलेवन पे खेल रहे हो तो मेरा तरजीह मानो कि यहाँ पे बहुत कम खेलना, ना के बराबर। यहाँ आप लोग जोगिंदर नरवाल के साथ किसी ग्यारह क्रेडिट वाले प्लेयर को ट्राई करना जो आपको खेलते नजर आ जाए। अगर मान के चलो सुमित खेलते हैं तो आप लोग इसको ट्राई कर लीजिएगा और ये आपके ड्रीम इलेवन के टीम बन जाएंगे। लेकिन चलिए उस एप्लीकेशन पे जहाँ पे हम लोग आज के मैच में इन्वेस्टमेंट अच्छा करने वाले हैं वो है विजन इलेवन टाइप की एप्लीकेशन, जहाँ पे आपको क्रेडिट की बिल्कुल इश्यू देखने वाला नहीं है, दिखने वाला नहीं है दोस्तों। तो वहाँ पे हम लोग इस मैच में अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करके अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल सकते हैं। आइए देखते हैं विजन इलेवन की टीम। ये उन ऐप के लिए टीम होगा दोस्तों जहाँ पे आपके पास क्रेडिट अच्छे खासे होंगे, ठीक है। तो मुझे लगता है कि पुणे की तरफ से जो है नितिन तोमर अच्छा रेडिंग कर सकते हैं, तो मैंने उनको ट्राई किया हुआ है। इसके अलावा मैंने यहाँ से अजय ठाकुर और यहाँ से मैंने लिया नवीन एक्सप्रेस को, ठीक है। ऑलराउंडर से बात करें तो मैंने यहाँ से एम चिल्लर और भाई साहब संदीप नरवाल दोनों को ट्राई किया। मैं डिफेंडर सेक्शन से बात करें तो आपके लिए बेहतरीन पिक हो जाएंगे कौन, यहाँ से आपके लिए विशाल भारद्वाज पिक अच्छे हो जाएंगे। इसके अलावा आपके लिए पिक यहाँ से अच्छे बन जाएंगे, कहाँ चलेगी जोगिंदर नरवाल को मैंने फिलहाल अपना दरिया दिल दिखाया हुआ। एक्सपीरियंस प्लेयर है, आपको ये टैकल और सुपर टैकल दोनों में भी कंट्रीब्यूशन अच्छा खासा करते नजर आ जाएंगे। अब देखो कैप्टन वीसी की बात, तो मैंने फिलहाल अपना नवीन कुमार को कैप्टन दिया है। वीसी को लेके मैं सोच रहा हूँ नितिन तोमर, यहाँ पे अजय ठाकुर, या फिर दोस्तों अगर मैं इनके अलावा किसी को वीसी दूंगा, ठीक है, इस दोनों के अलावा, तो वो होंगे संदीप नरवाल या फिर विशाल भारद्वाज। इसी दोनों में से मैं किसी एक को वीसी दूंगा अपना। विशाल भारद्वाज के पास ये दोनों लगातार जाएंगे, इस बात को देखते हुए मैंने थोड़ा सा अपना दरिया दिल जाए विशाल भारद्वाज को वीसी के ऊपर दिखाया है। आप अपना वीसी का कॉल ले सकते हो। मैंने वीसी अपना विशाल भारद्वाज को दिया हुआ है और यहाँ से मैंने नवीन एक्सप्रेस को कैप्टन दिया हुआ है। आप यहाँ से संदीप नरवाल को भी वीसी कर सकते हो, ये भी आपके लिए अच्छे वीसी के कंटेंडर हो जाएंगे। अगर यहाँ से दो रेडर के बाद विजय नहीं खेलते हैं, संदीप नरवाल तीसरे रेडर, रेडर के तौर पे खेलते हैं, तो हो सकता है कि मैं संदीप नरवाल को अपना वीसी दे दूंगा। तो जो भी मेरे टीम में बदलाव दिखेंगे आप लोग जो है उसके लिए वेट कीजिएगा टेलीग्राम पे, आपको फाइनल अपडेट्स मैं टेलीग्राम पे जरूर दूंगा। चलिए एक बार एक्सचेंज 22 का हाल देख लेते हैं। अभी ये मैच दोस्तों एक्सचेंज 22 पे ऐड नहीं किया गया, वो जल्द ऐड कर दिया जाएगा, तो वहाँ पे आप लोग जाके बाय सेल और मल्टीबैगर के पिक आराम से कर लेना, ठीक है। दिल्ली के प्लेयर को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग बाय करने की कोशिश करना और सामने की जो टीम है पुनेरी उसके ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग प्लेयर सेल करने का कोशिश करना। एक बात और ध्यान से सुनना, विशाल भारद्वाज को मैंने वीसी क्यों दिया हुआ इसके पीछे एक और लॉजिक बताता हूँ। मैंने आपको स्टार्ट में ही बोला होगा कि कबड्डी में सुपर टैकल वही करती है जो टीम कमजोर होती है, क्योंकि मान के चलो दिल्ली की टीम यहाँ पे स्ट्रांग है तो हमेशा इसके बोर्ड पे जो प्लेयर है चार पाँच छः रहेंगे ही, तो इसके जो तीन डिफेंडर बचेंगे ही नहीं, बहुत कम टाइम बचेंगे, ऐसा रेयर केस में आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन पुनेरी की टीम कमजोर है तो विशाल भारद्वाज यहाँ पे आपको दिख जाएंगे हमेशा, या फिर अधिक टाइम दिखेंगे आपको तीन प्लेयर दो प्लेयर में। तो भाई सुपर टैकल के चांसेस किसके बनते हैं ज़्यादा, विशाल भारद्वाज के बनते हैं। और यहाँ पे दोनों राइट रेडर हैं इनके, तो इसके चांसेस और भी जो है वो वीसी के बढ़ जाते हैं, क्योंकि ये टैकल सुपर टैकल दोनों आज के मैच में अच्छा खासा आपको करके दे सकता है। बाकी उम्मीद करते हैं कि छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दबा के कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए और विजन इलेवन पर दोस्तों आप लोग इस मैच में इन्वेस्टमेंट कीजिए या फिर इन जैसी एप्लीकेशन पर आप लोग इन्वेस्टमेंट करने को सोचिए। देखते हैं हरियाणा और पटना का भी वीडियो हुआ पॉसिबल तो मैं आप लोगों को कुछ देर के बाद ला के दे दूंगा, ठीक है। बाकी इसका मैंने वीडियो दे ही दिया गुजरात वाला, और ये आपको दिल्ली का मिल ही गया। इसका देखते हैं क्या होता है। आज उम्मीद करते हैं कि कबड्डी आज हम लोग का बेहतर से ऊपर जाए और आप लोग थोड़ा सपोर्ट कर दो यार, क्योंकि कल मैं मानता हूँ कि हमारा दिन अच्छा नहीं गया था, बट ये फैंटेसी है, अप्स एंड डाउन होते रहते हैं।
अगर हम साथ में अच्छे दौर में रहते हैं तो बुरे दौर में भी मुझे लगता है कि हम सबको साथ ही रहना चाहिए और उम्मीद करेंगे कि हम बहुत जल्द अच्छे फॉर्म में आ जाएं। जैसे मेरा कल कबड्डी का बुरा गया हुआ था, मैं खुद भी उम्मीद नहीं किया था कि इतना बुरा चला जाएगा, बट चला गया था, वो मैं एक्सेप्ट करता हूँ। ऐसा नहीं कि मैं आपको बोल रहा हूँ कि हाँ भाई कल ये हुआ वो हुआ, जो हुआ हमने गलत टीम बनाई, हमने हारी, ठीक है। वहाँ से भूल भूल के हम लोग को आगे चलना है, क्योंकि सीजन बहुत बड़ा है, स्टार्टिंग में डिमोटिवेट हो जाएंगे तो फिर काम नहीं चलने वाली है। इन्वेस्टमेंट की बात करूं तो तीनों मैच में आपको इक्वल इन्वेस्टमेंट करने हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।